जेहिन दोस्तों स्वागत है आपका हमारी यूटूब चैनल में आज की वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए आपर हिंदी साहित के बहुत ही महत्वपूर्ण कॉस्चन आंसर तो वीडियो को पूरा वस्त देखना है अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल क आपसे बनता है तो आप कमेंट में आंसर जरू बताएं क्या होगा इसका सही आंसर तो अप ब्रंस का बालमी की कहा जाता है किसको कहा जाता है तो आपके यहां पर सही आंसर क्या होगा स्वेंभू विकल्प नंबर आपके यहां पर सी राइट आंसर होगा बिलकुल सही वि question number 42 कि आप पूंचा गया है तो देखिए अब ब्रंस के प्रिथम महा कभी कौन थे तो अब ब्रंस के प्रिथम महा कभी आपसे पूंचा है हम रामचंद्र स्वेंभू या दत्य तो question number 42 का right answer बताईए चार विकल्प आपके यहां पर दिये गए हैं अब ब्रंस के प्रिथम महा कभी पूंचा है तो महा कभी में आपके हो जाएंगे कौन आपका right answer है स्वेंभू स्वेंभू आपका यहां पर सही answer है विकल्प नंबर भी right answer question number 43 पूंचा है यहां पर की स्वेंभू की किर्थी का नाम है पद्मपुराण पाहुड दोहा महा पुराण या इच्छा में तो यहां पर आपका बताना की स्वेंभू की किर्थी का नाम बताना है तो आपका सही answer है पयूम चरिओ विकल्प नंबर डी आपका है यहां पर सही answer है विकल्प नंबर आपका चावालस क्या पूंचा गया है तो question number 44 यह दिया गया है पयूम चरिओ किसकी 2011 में एक question पूंचा गया था question number 45 यहां पर क्या पूंचा गया है तो देख लेते हैं कि इनमें से किस ग्रंत में लिखा है कि अगनी परिक्षा की वासीता जेन धर्में दीख्चे तो जाती है तो बह ग्रंत बताना है कौन सा बह ग्रंत है बह ग्रंत का नाम बताईए यहां प पर मातमा प्रकास पयूंचरियो तो question number 45 का right answer है आपका यहां पर विकल्प नम्बर D पयूंचरियो आपका यहां परice अंसर है बिलकुल चाही विकल्प नमबर D quessh never आपका यहां पर क्या पूंचा है तो question number 46 पूचा गया है यहाँ पर ए कि इनमें से कौन सा ग्रंथ लोक एक चरितरकाब बे माना जाता है तो लोक एक चरितरकाब बे माना जाता है ग्रंथ बताना है वह कौन सा ग्रंथ है तो यहाँ पर GIC प्रवक्त परिच्छा 2017 में question पूचे गया है question number 46 और इसका जो सही answer है बहे क्या है तो लोक एक चरितरकाब बे माना जाता है तो बहे ग्रंथ कौन सा है तो भविस्यत कहा यानि कि विकल्प नंबर यह आपका यहाँ पर सही answer है भविस्यत कहा right answer है बिलकुल सही और यहाँ पर question number 47 पूचा है आप ब्रंथ का भववूति किस पाल महत्पुन question है question number 47 और इसका जो सही answer है कि आप ब्रंथ का भववूति कहा जाता है पूस्पदंत को किसको पूस्पदंत यानि कि विकल्प नंबर भी आपका यहाँ पर सही answer पूस्पदंत आपका right answer यहाँ पर है question number 48 क्या पूचा गया है तो 48 वा question आपका यह रहा यहा नहीं है देखे नहीं पूचाये आपसे यहाँ पर तो नहीं मैं आपके लिए बताना है तो बताये महापुराण यह जकाrol यहार चारीू प्यूम चर्यू तो आपका यहाँ पर सही answer का पूस्पदंत की नहीं है तो तो बहेर है सही answer भी कल्प नंबर डी यानि कि प्यूम च question number आपका 49 पूँचा गया है कौन सी रचिना स्वयम्भू कभी की नहीं है तो यहाँ पर 49 का आंसर बता नहीं पूचा है स्वयम्भू जी की बताइए पड़ियम चरियू, स्वयम्भू, चंदे और रिठ अड़ियम चरियू, महापुराण यह आपके चार विकल्ब है question number है आपका यहाँ पर 49, 49 का सही आंसर है D, महापुराण, महापुराण आपका यहाँ पर सही आंसर है बिल्कुल सही, महापुराण आपका राइट आंसर पुस्पदंत की रचिना है कॉस्चेन नंबर आपका 50 क्या पूंचा है खली बोली में सबसे पहले कापदे सिर्जन करने वाले कभी है अमीर खुसरो तुलसीदास इनने से कोई नहीं question number 50 का answer आपके लिए बताना है चार विकल्प आपके हाँ पर दिये गए हैं और इसका जो सही answer है question number 50 का महत्तपूर्ण question है विकल्प नमबर एक अमीर खुसरो अमीर खुसरो आपके यहाँ पर सही answer है विकल्प नमबर एक राइट आंसर यहाँ पर होगा question number in count क्या पूँचा गया है तो यहाँ पर देख लेते हैं कि खड़ी बोली हिंदी में सरपर्थम रचना करने वाले कभी का नाम बताईए तो question number in count का आपका जो सही answer होगा वह क्या होगा in count का right answer यहाँ पर बताना है जाईसी विद्यापती अमीर कुसरो या भारतेंदू हरिस्चेनर तो इनक्या उनका आपका जो सही answer है खड़ी बोली हिंदी में सरपर्थम रचना करने वाले जो कभी है बाए कौन है अमीर कुसरो अमीर कुसरो यानि की विकल्प नंबर भी आपका right answer होगा कौस्चेन नंबर आपका यहां पर बाउन पूचा क्या है क्या पूचा है मुक्री लिखने का सरपर्थम प्रियास किस कभी ने किया था तो मुक्री लिखने का जो सरपर्थम प्रियास किया था मुक्री या लिखी थी सबसे पहले स्वेंबू ने अमिर खुसरोज जंगने क्या अंभंदास तो इहांप़ आपका राइट आंसर होगा बाऊन का क्या होका राइट आंसर महत्न खुपण कौशन है कलju बार एक जाम है जा चुका कौशं है और आपका अमिर खुसरोज जा दानजर है मुकरियां लिखने का जो प्रियास किया था सर प्रतम भे अमीर खुसरो जी ने किया था तो विकल्ब नंबर C आपका यहाँ पर सही आंसर है question number 53 क्या पूंचा है तो यहाँ पर देख लेते हैं question number 33 आपका A यहाँ पर दिया गया है कॉस्चिन नमबर 13 है चार विकल भी आपके यहां पद्येगा है बताईए कमेंट में आंसर कॉस्चिन नमबर 13 का तो आपके हाँ पर जो सही आंसर है भैए आपके हाँ इसका उद्देश से जो है मनुरंजन की माध्यम से लोग भी उहार की सिक्षा यह जो है इनका प्रमकोद्दे से इनकी मोकरिया और जो पहलिया है इनका अमीर को सुरो की है कॉस्चिन नमबर आपका चंगन क्या पूछा क्या है तो निमन मेंसे कौन सिलांकित किरती है सिलांकित किरती आपके लिए बताना है पाहुड दोहा है राउल बेल है प्राक्रित प्यंगलम है बन रतना कर कॉस्चिन नमबर चंगन का सही आंसर चार विकल्प दे गए हैं सभी लोग वीडियो को लाईक अवस्चिक करते जाएं जैंदों के अबी टक वीडियो को लाईक नहीं क्या है और यहां पर राउल बेल राईक आंसर है यह सिलांकित किरती है कौन सी है राउल बेल यान की विकल्प नमबर общем का राइट आंसर है सलंकित किरती है बिलकुल और क्वेशन नमबर आपके यहाँ पर पच्पन क्या पूंचा गया है राउल वेल किस तरह की रचिना है यह आपके लिए बताना है तो गद्धे पद्ध मिस्रिट चंपू का बे नाटक सुद्धे का बे अपने मख्यानक प्रव राउल वेल किस तरह की रचिना है तो गद्ध पद्ध मिस्रिट चंपू का बे आपका राइट आंसर यहाँ पर है कौश्चन नमबर चपन का सही आंसर बताईए महत्तिपूर्ण काश्चन है और इसका जो सही आंसर है 56 का वह होगा आपका राइट आंसर विकल्प नंबर आपका B यानि की उक्ति व्यक्ति प्रकरण आपका यहां पर सही आंसर है उक्ति ब्यक्ति प्रकरण जो है व्याक्रण ग्रंती की रूप में प्रतेश्टे थे तो विकल्प नमबर B राइट आंसर यहाँ पर होगा Quesion नमबर संताउन क्या दिया गया है तो यहाँ पर देख लेते हैं Quesion नमबर संताउन आपका यह रहा Quesion नमबर संताउन उक्ति व्यक्ति ग्रंथ है, महाकाब या आपका छंद है, गद्ध काब या ब्याकरण है, अब भी पड़ा, महत्युपन कॉस्चन है, तो बताईए कॉस्चन नॉम्बर संताउन का, राइट आंसर यहां पर क्या होगा, चार विकल्ब दिये गए हैं, और संताउन का आपका सह आंसर है, PGT परीक्षा 2015 में यह कॉस्चन पूँचा गया, D राइट आंसर है, आपका यहां पर यान की ब्याकरण ग्रंथ है, यह आपके लिए याद रखना है, उक्ति व्यक्ति प्रक्राण जो है, ब्याकरण ग्रंथ है, कॉस्चन नॉम्बर आपका अंठाउन पूँचा यह आपका कॉस्चन PGT परीक्षा 2011 में यह कॉस्चन पूँचा गया है, तो ब्रेजवासा डिंगल पिंगल खड़ी बोलिया अब दी, तो कॉस्चन नॉम्बर 69 का जो सही आंसर है, बहे हैं आपका 69 का विकल्प नंबर एक ब्रेजवासा, ब्रेजवासा आपका यहां पर सह आपका यहां पर दिया गया है, कॉस्चन नॉम्बर 60 यह रहा, रासु ग्रणते किस भासा में लिखे गए थे, यह कॉस्चन महत्तुपून है, तो जो रासु ग्रणते थे, यह किस भासा में लिखे गए थे, तो आपके हैं पर सही आंसर क्या होगा, खड़ी बोली, बिखे भासा या डिंगल पिंगल तो डिंगल पिंगल आपके हैं पर सही आंसर है, डिंगल पिंगल रासु ग्रणते किस भासा में लिखे गए थे, तो यह जो है डिंगल पिंगल भासा में लिखे गए थे, विकल नंबर डी राइट आंसर आपका यहां पर होगा, कॉस्च साहित का ना साहित का रासु साहित का कौश्चन नमबर 61 का सही आंसर बताईए महत्वपूर्ण कौश्चन है और 61 का सही आंसर आपका यहां पर होगा यह है जो रासु साहित है इसका दूसरा नाम था क्या चारन साहित याद रखना है चारन साहित जो है रासु साहित इसका देखे नहीं पूंचाए आपसे यहां पर तो नहीं में आपके लिए बताना है तो बताइए question number 62 का right answer तो यहां पर महत्तपूर्ण question है अपने जो पिछली परिक्चा में पूंचे गए है और यहां पर आपका जो सही answer है कि 84 सिद्धों में नहीं है तो बहुत नहीं है कौन सार यानि कि विकल्प number C आपका यहां पर right answer है तो सारंग धर आपका यहां पर सही answer बिल्कुल चाहिए question number 63 देख लेते हैं क्या पूंचा गया है question number 63 तो यह रहा आपका question number 63 देखिए आधी काल में किस पिरकार का साहिट लिखा जा रहा था तो आधी काल में जो साहिट लिखा ज लिखा जा रहा था तो आपका सही आंसर है क्या है राइट आंसर जन जीवन से हट कर रहे राजाओं की बीरता का अतिरंजित बंडन क्या जा रहा था आदिकाली आदिकाल का जो साहित था इसमें आदिकाली साहित में ये लिखा जा रहा था जन जीवन से हट कर राजाओं की ब प्रिति पादन इसमें जो है नहीं है तो विकल्प नमबर सी आप कहां पर राइट आंसर है विकल्प नमबर सी राइट आंसर है कॉस्चन नमबर आपका 65 यहां पर पूँचा गया है कि हिंदी साहित के 700 से 1400 इसवी के काल खंड को गिरेशन ने क्या नाम दिया है यह कॉस्चन मोश्ट इंपॉर्डन कॉस्चन पूँचा गया है आपसे यहां पर तो बताएए क्या है इ यह कॉस्चन पूँचा गया था राइट आंसर है विकल्प नमबर सी चारनकाल चारनकाल आपका यहां पर सही आंसर है बिलकुल सही चारनकाल जनों ने बताया है सही आंसर है कॉस्चन नमबर आपका 66 क्या पूँचा गया है तो कॉस्चन नमबर 66 है विसल दिव रासों ने किस Selly का प्रयोग किया है सेंगारिक, गे, अख्यान या प्रवन्दे तो विसल दिवरासो में किस सेली का इसमें प्रयोग किया है विसल दिवरासो में कॉस्चिन नम्常कर 66 है और 66 का सही आंसर आपका यहाँ पर जो होगा वह क्या होगा तो राइट आंसर है लेरे से लिखे लेते हैं विसल दीवी रासों के रचेता कौन हैं यह आपका है इसको सहिए और इसका सही आनसर है आपका नर्पति नाल। सि आपके राइट आनसर होगा विसल्दिव रासो के रचेता कौन है तो नर्पति नाले आपका यहाँ पर यह question ही double हो गया, यहाँ पर Question 59 देख लेते हैं, निमलेके रासो गरंतों में क्यों सा कावब है एक प्रयम कावब या सिंगार कावब है कौन साब काब है जो एक प्रेम काब है या सिंगार काब है तो वीसल दिवरासो, प्रत्वी राज रासो, परमाल रासो या जैवैंक जस्चंदरिका Q89 का सही आंसर आपके लिए बताना है Q89 का राज़ आंसर इहां पर क्या होगा तो Canadian का एक राज़ आंसर विकलत नंबर एक यानिकी वीसल दिवरासो वीसल दिवरासो आपका राज़ आंसर है यहां पर पूँचा है कि निम लिकेते रासो गरंतों मेंसी कौन सा कापबे एक प्रेम कापबे या सिंगार कापबे तो वीशल दिव रासु विकल्प नंबर एक राइट आंसर दो जान नौ में एक कॉस्चिन पूंचा गया था कॉस्चिन नंबर आपका सत्तर पूंचा है निम लिकित में से किस रासु काबे का मूल वर्ण विसाय बीर रस ना होकर सिंगार रस है यह आपके लिए बताना है यहाँ पर तो question number 70 है निमलिकित मेंसे किस रासु का बेका मूल बनने विशाए बीर रस ना होकर सिंगार रस है तो आपका यहाँ पर खुमाल रासु या वीसल दिव रासु प्रत्वी राज रासु या परमाल रासु तो 70 का आपका जो सही आंसर है 70 का राइट आंसर होगा यहाँ पर विकल्प नंबर सि वीसल दिव रासु वीसल दिव रासु आपका यहाँ पर सही आंसर है बिल्कुल सही विकल्प नंबर आपका यहाँ पर सि राइट आंसर यहाँ पर है तो इस परकार अपनी यहाँ पर बह वीडियो को लाइक करना न भूलें और इसी तरह के बहुत सारे वीडियो आने वाले हैं तो आप चैनल को सस्क्राइब अबस्ते करने तो आज की वीडियो में बस इतना ही सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद जैहिन